आज मैं आपके लिए mango falooda की रेसिपी लेके आई हूँ जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो समर सीज़न है, समर सीज़न की सबसे अच्छी बात ये होती है कि हमें मैंगो खाने को मिलती है, तो मैंगो की रेसिपी बनानी तो बनती है। तो अभी बहुत ज़्यादा गर्मी है तो ठंडा ठंडा Falooda बना के इसे इंजॉय करिए।
Hello friends, welcome to my channel Apni Rasoi.
तो मैंने यहाँ पे falooda mix लिया है, आपको किसी भी सुपरमार्केट में आसानी से ये falooda mix मिल जाएगी। बहुत सारे फ्लेवर में ये आता है। तो ये 200 ग्राम का पैक है, तो हम यहाँ पे आधा ले रहे हैं, 100 ग्राम ले रहे हैं। तो आधे लीटर दूध के लिए 100 ग्राम ये falooda mix चाहिए हमें। तो यहाँ पे दूध हमने चढ़ा दिया था बॉयल होने के लिए। जब दूध में बॉयल आ जाए तो ये falooda mix डाल देंगे और इसे हम पकाएंगे कम से कम 10 से 12 मिनट तक। तो इसे कुछ नहीं करना है, बस चलाते रहना है। और ऊपर से इसमें चीनी वगैरह भी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि falooda mix में चीनी भी रहता है, तो ऊपर से आपको कुछ नहीं डालना है, बस इसे चलाते रहेंगे, हम थोड़ी देर पकाएंगे। ये देखिए चीनी भी है इसमें, और जो आपको ब्लैक ब्लैक दिख रहा है वो चिया सीड्स है, जिसे सबूजा भी बोलते हैं। तो बस इसे चलाते रहेंगे जब तक कि थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए, बढ़िया से पक ना जाए। तो जैसे ये पकेगा इसका कलर भी चेंज हो जाता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये Falooda. तो बस इसे हम चलाते रहेंगे। और अभी तो आम का सीज़न है तो हम मैंगो मिक्स करके ये mango falooda बना रहे हैं। तो गर्मी के मौसम में सबसे अच्छी बात यही होती है कि हमें आम खाने को मिलती है, वरना गर्मी तो किसी को पसंद नहीं होती है। तो ये देखिए अच्छे से पक गया है, तो बस गैस बंद कर देंगे और जब ये नॉर्मल हो जाएगा तो फ्रिज में रख देंगे इसे ठंड, मतलब अच्छे से ठंडा होने के लिए। तो 10 से 12 मिनट हमने इसे पका लिया था। यहाँ पे हमने पके हुए आम लिए हैं, तो कोई सा भी पका हुआ मीठा सा आम ले लें आप। इसे छील लेंगे और इसके पल्प को निकाल लेंगे। इसे थोड़ा सा दूध के साथ ना ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पे बहुत थोड़ा सा हमने ऐसे छोटे टुकड़ों में काट के रखा है ऊपर से सजाने के लिए। बाकी को हम ऐसे थोड़ा सा 1-2 चम्मच दूध के साथ इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ज़्यादा मैंगो का पल्प लेके इसे ब्लेंड कर रही हूँ क्योंकि मुझे कुछ और रेसिपी भी बनानी थी। तो बस इसे निकाल लेंगे। और इतने देर में हमने फ्रिज में रख दिया था वो Falooda, वो भी ठंडा हो गया है। तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं। तो इसे सर्व करने के लिए हम क्या करेंगे कि एक ग्लास लेंगे, उसमें ये जो हमारा मैंगो पल्प है वो डाल देंगे 1 से 2 चम्मच। उसके बाद हम वो Falooda डालेंगे। तो आप ना मतलब Falooda में आप आइसक्रीम डाल के भी सर्व कर सकते हैं या फिर बहुत सारे फ्रूट्स डाल के सर्व कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी उस तरीके से आप खा सकते हैं। ऊपर से हमने फिर से 1 चम्मच ये मैंगो डाल दिया, फिर से Falooda डाल दिया। और ऊपर से आप चाहें तो ये कुछ भी मतलब आइसक्रीम डाल दे, कटे हुए फ्रूट्स डाल दे। तो यहाँ पे हमने मैंगो ही सिर्फ डाला है, बाकी फ्रूट्स नहीं डाले हैं कुछ भी। तो ऊपर से थोड़े से काजू के टुकड़े से हम इसे सजा देंगे। आप कोई भी स्प्रिंकल से कुछ से भी सजा सकते हैं। तो ये हमारा ठंडा ठंडा mango falooda बन के तैयार है। बहुत ही इजी सी dessert recipe है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मैं आपसे फिर मिलती हूँ ऐसी इजी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।